Hi guys, my name is Dakshish Agarwal और आप देख रहे हैं Kannu mummy magical world.
Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज हम आपको वाटर साइकिल के बारे में बताएंगे। अरे अरे कन्नू, कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो कन्नू? और ये लड़का कहाँ?
Mummy मैं मैं छाता लेने जा रहा हूँ।
कन्नू, बारिश हो रही है क्या?
हाँ, बारिश हो रही है।
कन्नू, आपने कभी सोचा ये बारिश कैसे होती है?
नहीं।
अच्छा, तो आज मैं आपको इसके बारे में एक बहुत अच्छी स्टोरी बताऊंगी। बताऊं? देखो कन्नू, आपको पता है कि हमारे अर्थ सरफेस पे जितना भी वाटर है, बारिश कैसे होती है, ये सारा वाटर कम भी कैसे होता है, ज़्यादा कैसे होता है, इसके बारे में कुछ पता है आपको?
नहीं।
देखो, हमारे अर्थ सरफेस पे जितना भी पानी है वो धीरे धीरे सूरज की गर्मी से गर्म होता है, ठीक है? और सूरज की गर्मी से वो गर्म होके क्या बन जाता है? भाप बन जाता है। भाप को क्या कहते हैं? वेप्योर, ठीक है? वो ये और जो पानी गर्म होके भाप बनने की प्रोसेस क्या कहलाती है? इवेपोरेशन। क्या कहलाती है कन्नू?
इवेपोरेशन।
उसके बाद अच्छा देखो, जैसे कि कन्नू ये गर्म पानी है, छू के बताओ उसके ऊपर कैसा है पानी?
बहुत गरम।
के, कैसे लग रहा है कन्नू?
बहुत गरम।
अच्छा, अब अपना हाथ खोल के दिखाओ कन्नू, देखो ये गीला गीला हो रहा है।
हाँ।
तो कन्नू ये तो पानी नीचे था, आपके हैंड पे कैसे आ गया?
इसे कहते हैं इवेपोरेशन।
हम्म, देखो पानी जो गर्म हुआ है ना, गर्म होके भाप बना, वो बना इवेपोरेशन। उसके बाद जो भाप ठंडी हुई, ठीक है, ये प्रोसेस क्या कहलाई? कंडेंसेशन। यही चीज वाटर साइकिल में हम लोगों के साथ भी होती है। जैसे जो अर्थ की सरफेस पे जो पानी है वो गर्म होगा किसकी गर्मी से? सूरज की गर्मी से। सूरज की गर्मी से वो पानी गर्म होके इवेपोरेट हो गया और उसके बाद धीरे धीरे जब वो वायुमंडल में पहुंचता है तो वो ठंडा होने लगता है। ठंडा होके जब बहुत सारा पानी ठंडा हो जाता है तो उसमें धूल और हवा के कण ये सब मिलके बादल बना लेते हैं। जब वो बादल भारी होने लगता है, अच्छा कन्नू एक बात बताओ, जब इस बर्तन में हम पानी भरते रहे भरते रहे तो क्या होगा?
एक बार तो फैल ही जाएगा।
ये पानी फैल जाएगा। यही चीज बादलों के साथ होती है। जब हम उसमें पानी, जब उसमें वेप्योर भर भर के जब वो ठंडा हो जाता रहता है तो बादल बहुत बड़ा होता जाता है, बड़ा होता जाता है और फाइनली वो बादल फूट जाता है। और फूट एक तरीके से जैसे बलून है, बलून में आप हवा भरते जाएंगे, उसके बाद क्या होगा, बलून जब ज्यादा हवा नहीं ले पाएगा तो वो बलून फूट जाएगा। यही चीज होती है। और इस तरह से जब वो वेप्योर बादलों में भर जाएगी और वो ठंडी भी हो जाएगी। तो और जब वो बादल उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा तो वो बादल पानी रिलीज कर देगा और उस तरीके से बारिश हो जाएगी। तो देखिए, पहले वाटर इवेपोरेशन हुआ, इवेपोरेशन के बाद बाद पानी ठंडा हुआ, वो क्या कहलाया? कंडेंसेशन। और कंडेंसेशन के बाद जब वो बादल उसको पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब नहीं कर पाए, अपने अंदर नहीं ले पाए, तो वो प्रोसेस क्या हुई? परसिपेशन। क्या होती है?
परसिपेशन।
ओके, परसिपेशन क्या प्रोसेस है कि जो कंडेंसेशन से पानी जो ठंडा हुआ, बादल उसको अंदर नहीं ले पाए, उसके बाद बारिश जो शुरू हो गई, वो क्या हुआ? परसिपिटेशन, यानी कि बारिश अब हो गई। अब कनु जो बारिश एक होती है वो एक समय बाद कहीं जगह जगह इकट्ठी हो जाती है, आपको देखा होगा है ना, गड्ढों में भर गई, हाँ गड्ढों में भर गई और नदी में जाती है, तालाब में बन जाती है, तालाब में जाती है, इवन जो पहाड़ हैं वहाँ पे बर्फ के फॉर्म में भी जमा हो जाती है।
Yes mummy, यस मम्मी.
तो ये सब जगह पानी का कलेक्शन हो गया। तो इस तरीके से इसके फोर प्रोसेस हैं। सबसे पहले वाटर गर्म होके इवेपोरेट होगा, वेप्योर बनेगा, इवेपोरेशन हो जाएगा। देन पानी ठंडा हुआ, बादल फॉर्म हो गए, ठीक है, कंडेंसेशन हो गया। इसके बाद जब वो बादल अपने अंदर उस पानी को एब्जॉर्ब नहीं कर पाए, उस पानी को समा नहीं पाए, उस पानी को अपने अंदर रख नहीं पाए और उन्होंने वो बारिश कर दी, तो वो क्या हो गया? प्रेसिपिटेशन। लास्ट है, last but not the least, water का कलेक्शन हो गया। और यही प्रोसेस पूरे साल चलता रहता है। पानी इवेपोरेट होगा, देन कंडेंसेशन होगा, प्रेसिपिटेशन होगा एंड फाइनली कलेक्शन होगा, राइट। तो ये जो पूरा साइकिल चलता रहता है ये क्या कहलाता है? ये वाटर साइकिल। पहले पानी का भाप बनना, बारिश बन के फिर बरसना, फिर कलेक्ट होना, तो ये सारा प्रोसेस हुआ वाटर साइकिल। अच्छा कन्नू, एक बात बताइए, वाटर साइकिल क्या समुद्र से आ, या फिर समुद्र से ही होगा, नदियों से ही होगा, या बड़े-बड़े जो जल के स्रोत हैं क्या वहीं से वाटर वेपर होता है या हर जगह से होता है?
हर जगह से होता है।
मतलब आप मुझे कुछ डेली यूज का कुछ ऐसा एग्जाम्पल बता सकते हो कि जहाँ पे वाटर वेप्योर हो रहा है और हमें दिख भी नहीं रहा है?
जैसे कि जब आप कपड़े सुखाती हो मम्मी, बर्तन धोती हो,
हम्म, तो उसका पानी, उसका पानी आपको पता है वो वहीं तो नहीं रहता, वो सूख जाता है ना।
भाप बनकर उड़ जाए।
जैसे कपड़े हैं, कपड़ों का पानी कहाँ जाता है? वो इवेपोरेट हो जाता है, वो पानी इवेपोरेट होता है, हो जाता है। यही सारी प्रोसेस जो है ये हम डेली लाइफ में ही देखते हैं, science डेली लाइफ में ही चलती है। तो ये क्या है? ये ये है हमारा वाटर साइकिल और ये लगातार चलता रहता है, पूरे साल भर चलता रहता है और इस प्रोसेस को कहते हैं वाटर साइकिल। ठीक है, इस तरीके से आप अपना बेहतरीन आप अपने हाँ करना कुछ कहना चाहते हैं?
यस पानी तीन तरह से बरसता है। एक तो पानी बनकर बरसता है, एक
ये वाटर की आ, तीन फॉर्म्स होती हैं। वाटर की तीन फॉर्म इसमें आपको बच्चों वाटर की तीन फॉर्म भी मिल गई। पहला जो पानी गर्म हुआ उससे भाप बन गया ठीक है? उसके बाद ठंडा हो गया वो पानी बन गया और जो वहाँ पे पहाड़ों पे जमा हो गया बर्फ़ के फॉर्म में वो सॉलिड फॉर्म हो गई। तो ये वाटर की थ्री फॉर्म्स भी हो गई। तो वाटर है ये ये पूरा साइकिल चलता रहता है ठीक है? तो आप इस तरीके से, इस तरीके की अच्छी अच्छी जानकारियाँ चाहते हैं सरल भाषा में और आप अपने कंसेप्ट क्लियर करते, करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगली बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इस तरह की वीडियो हमारे चैनल पे आती रहेगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो पाए, इसलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और आप आगे किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में हमें सजेस्ट कीजिए जिस तरह, जिससे हम आपकी हेल्प आपकी हेल्प भी हो सके और हम आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे आपके लिए बहुत सरल टॉपिक्स ला सकें और आपके सारे कंसेप्ट क्लियर कर कर सकें। तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भर भर के हमें कमेंट कीजिए कि हम अगली वीडियो किस पे लाएं। बाय। हम दोनों की जोड़ी आपसे जल्दी ही मिलते हैं। बाय।
बाय।